आज पूरे राजस्थान में भारी बारिश की संभावना है। भारतीय मौसम विभाग और राजस्थान मौसम विभाग ने राजस्थान क्षेत्र को येलो क्षेत्र में रखा है, जिससे स्पष्ट होता है कि पूरे राजस्थान में भारी बारिश की संभावना है। जैसा कि आपको पूर्व में बताया था, राजस्थान के अधिकांश जिलों में सुबह से ही बादल छाए हुए हैं और जिन जिलों में दोस्तों अभी बादल नहीं पहुंच पाया है, मानसून नहीं पहुंच पाया है, वहां दोपहर बाद उन जिलों में भी मानसून पहुंच पाएगा। दोस्तों आप लोग भी कमेंट कर कर अपने राजस्थान की स्थिति ज़रूर बताया करो। हो सकता है आपके ज़िले का कोई भी व्यक्ति हो जो अपने ज़िले में बारिश से जानना चाहता है तो उसको भी कमेंट बॉक्स में मिल जाए, क्योंकि हो सकता है उसके गांव में बारिश ना हो, पड़ोसी गांव में बारिश होगी या पड़ोसी तहसील में बारिश हो, इसलिए आप भी कमेंट कर कर बारिश की पूरी इन्फॉर्मेशन, सटीक इन्फॉर्मेशन कमेंट बॉक्स में ज़रूर डाला करो कि आपके वहाँ पर कैसी बारिश हो रही है। वैसे राजस्थान मौसम विभाग ने पूरी तरह इस बात को लेकर खुलासा किया है कि आज राजस्थान में भारी बारिश की संभावना है। कुछ लोगों ने कमेंट कर कर बताया, जिसमें अजमेर, नागौर, झुंझुनू, बारा, अलवर जिले में सुबह से ही काफ़ी अच्छी बारिश हो रही है। इन लोगों के लिए इस चैनल की तरफ से बहुत बहुत धन्यवाद। दोस्तों आप जानते हैं पश्चिमी राजस्थान और पूर्वी राजस्थान में बारिश की स्थिति क्या बनी हुई है। पूर्वी राजस्थान में थोड़ी ज़्यादा बारिश की संभावना है और पश्चिमी राजस्थान में थोड़ी कम बारिश की संभावना है। पश्चिमी राजस्थान की यदि बात करें तो दोस्तों अजमेर, जोधपुर, इसके अलावा दोस्तों श्री गंगानगर, हनुमानगढ़ और बीकानेर का कुछ भाग है जहां पर तेज बारिश की संभावना है। वहीं दोस्तों जैसलमेर में कम थोड़ी, यानी कि जैसलमेर का कुछ हिस्सा बारिश में सम्मिलित है। इसके अलावा दोस्तों बाड़मेर और जालौर और सिरोही में ठीक ठाक बारिश की संभावना है। अब बात करते हैं दक्षिणी पूर्वी राजस्थान की। तो दोस्तों दक्षिणी पूर्वी राजस्थान में काफ़ी तेज बारिश की संभावना है, जिसमें डूंगरपुर, बांसवाड़ा, प्रतापगढ़, उदयपुर, इसके अलावा आते हैं ये ज़िले जिसमें झालावाड़, कोटा, बारा और जयपुर, अलवर, दौसा, भरतपुर, इन ज़िलों में दोस्तों काफ़ी बारिश की संभावना है। जिन ज़िलों में अभी बादल नहीं पहुंचा है वहां दोपहर बाद पहुंचने की।